Hey guys, welcome back to DailyEnglishwithme. Friends, हम हमारी डेली कॉन्वर्सेशन में कुछ ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं जैसे कि तो तुम मेरी बात नहीं मानोगे, तो वो यहाँ नहीं आएगा, या फिर हम ऐसा भी बोलते हैं यानी वो यहाँ नहीं आएगा। तो English में यानी या तो के लिए दैट मीन्स का यूज़ किया जाता है और ऐसे सेंटेंसेस बोलने के लिए सेंटेंस की शुरुआत में दैट मीन्स का यूज़ किया जाता है और उसके बाद रिमेनिंग सेंटेंस बोला जाता है। फॉर एग्जाम्पल, तो तुम नहीं आओगे, that means you won't come, यानी आप आज काम पर नहीं जाओगे, that means you won't go to work today, यानी उसने तुम्हारी बात नहीं मानी, that means he didn't listen to you. कुछ ऐसे सेंटेंसेस भी होते हैं जो हमें अक्सर बोलने पड़ते हैं, जैसे कि हालाँकि वो गरीब है पर सबको मदद करता है, हालाँकि वो स्मार्ट है पर पढ़ाई में ज़ीरो है। तो फ्रेंड्स, इन सेंटेंसेस में जो वर्ड आ रहा है हालाँकि, इसके लिए English में दो या फिर ऑल्दो इन वर्ड्स का यूज़ किया जाता है। तो चलिए इस तरह के सेंटेंसेस बनाने का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सेंटेंस की शुरुआत की जाती है ऑल्दो से, उसके बाद सेंटेंस बोला जाता है और उसके बाद बट का यूज़ करके सेकंड सेंटेंस बोला जाता है, क्योंकि इस तरह के वाक्यों में दो सेंटेंसेस होते हैं, मतलब दो क्लॉजेस होते हैं। तो चलिए इस सेंटेंस स्ट्रक्चर को एग्जाम्पल्स के जरिए समझते हैं। सपोज अगर आप ऐसा बोलना चाहते हो कि हालाँकि वो गरीब है पर ज़रूरत पड़ने पर सबको मदद करता है। यहाँ पे पहला सेंटेंस हो गया हालाँकि वो गरीब है, तो ये बनेगा although he is poor but he helps everyone when needed. Although he is poor but he helps everyone when needed. हालाँकि वो स्मार्ट है पर पढ़ाई में ज़ीरो है, मतलब पढ़ाई में इतना अच्छा नहीं है। Although he is smart but he is not good at studies. Although he is smart but not good at studies. हालाँकि उसके पास पैसे तो बहुत हैं पर है बड़ा कंजूस। Now friends, this is your go to translate this sentence. So guys, translate this sentence in the comment section. इसका सही आंसर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। गाइस, ऐसे ही एक से बढ़कर एक daily English sentences, advance English structures, proverbs और फ्रेजल वर्ब्स को लेकर मैंने एक ई बुक बनाया है। अगर अभी तक आपने वो ई बुक डाउनलोड नहीं किया है तो कर लीजिए। उस ई बुक की लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दी गई है, आप वहाँ पे जाके वो ई बुक परचेस कर सकते हो। So go through this link and brush up your English. तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले लेसन में। Till then keep learning, keep watching my videos and keep practicing. Bye bye, take care.